मैडम जैसे सत्येंद्र जैन इनके मंत्री हैं, ऐसा ही ये कुलदीप चौधरी भी उसी टाइप का है, लेडीज़ को की तरफ कर रहा है। इसमें मुकदमा भी दर्ज है इसके खिलाफ, नौ दस मुकदमे, अपने घर के सामने तलवार निकाल रहा है।
वहाँ पे कुत्ता, भैंस, बैली वो सब रहता है, इंसान और डॉक्टर तो रहता नहीं।
इस पार्टी ने सिर्फ झूठ बोला है, झूठ का पुलंदा बोला है। ये हमारे मंदिरों में नहीं घुस सकते।
तो Kejriwal से झूठा और मक्कार कोई नहीं।
कि बीजेपी को सपोर्ट करना है कि यहाँ का ये जो कैंडिडेट है झाड़ू का, ये क्रिमिनल है।
आज ये क्रिमिनल जो लोग हैं उनके लिए टिकट बांटे जा रहे हैं।
सही साबित है मैडम, ये देखिए ना आप वीडियो देखिए आप।
हमारा पूरा क्षेत्र मोदी जी के साथ है और मोदी जी के साथ ही रहेगा। ऐसे भ्रष्ट करप्ट नेता हमें नहीं चाहिए।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Kanchi Bansal। Capital TV की टीम एमसीडी चुनाव के मद्देनजर आप सभी को दिखाने के लिए गली गली मोहल्ला मोहल्ला घूम रही है और अब Capital TV की टीम पहुंच चुकी है दिल्ली के Burari क्षेत्र में। मैं आपको बता दूं यहां पर तमाम लोग मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि एमसीडी चुनाव में किसका पलड़ा भारी नजर आता है, किसको ये लोग सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। चलिए सर, आपका नाम?
मेरा नाम दिनेश महतो है।
एमसीडी चुनाव आने वाले हैं चार दिसंबर को, क्या सोचा है, किसको वोट देंगे?
भाई हम तो देशभक्त पार्टी मोदी जी को वोट देंगे, बीजेपी को। जी।
अच्छा, और क्या मुद्दे हैं जो आपको लगता है कि Kejriwal जो नहीं कामयाब हो पाए, उसको उसको लेकर आपका क्या कहना है?
तो Kejriwal से झूठा और मक्कार कोई नहीं। मैं संसद भवन से मात्र बारह से तेरह किलोमीटर के दूरी पे रहता हूं और हमारे क्षेत्र की स्थिति देखिए। विधायक ने इतना वादा किया था, उसके बाद बोल रहा था Kejriwal ये बोले कि मैं क्रिमिनल को टिकट नहीं दूंगा। जो हमारे झरोदा वार्ड से प्रत्याशी उस पर तीन तीन एफ आई आर दर्ज है, तीन तीन धारा में, और फिर भी उसको टिकट दिया और अढ़ाई करोड़ में इसने टिकट बेच दिया, जबकि वो आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता ही नहीं है। आम आदमी का पर कार्यकर्ता बहुत सारे थे, उनको नहीं दिया, लेकिन पैसे के बल पे, क्योंकि इनको गुजरात में पैसे लगाने हैं, ये सारे टिकट बेच करके गुजरात में लगा दिए और बुरी तरह हार रहे हैं।
ये बड़ा आपने मुद्दा छेड़ा है कि टिकट बेचने का काम जो Kejriwal सरकार की ओर से किया जा रहा है, क्या कहेंगे?
मैडम मैं ये कहना चाहता हूँ, जिस आम आदमी पार्टी ने जिसको ये टिकट दिया है, इसमें नौ दस तो मुकदमे इसके पिताजी पे रेप के मामले में भी छूट के आया है। उसका बेटा, बेटा है गगन चौधरी, और इसके ऊपर भी एक एफ आई आर दर्ज है। और उगाही करते हैं यहाँ क्षेत्र में गरीब गरीब लोगों से, और भूमाफिया ज़मीनों पर कब्जे करते हैं। और संजीव झा एम एल ए ने इसको ढाई करोड़ में टिकट दिया है, ठीक है जी। और मैडम ना मैं किसी पार्टी का, ना मैं बीजेपी का, ना मैं कांग्रेस का, ना मैं झाड़ू का, और ये क्रिमिनल आदमी है। मैं भी इसके खिलाफ और सारे गांव के, जगतपुर गांव के लोग इसके खिलाफ वोट कर रहे हैं बीजेपी को।
बीजेपी
हाँ, सिर्फ बीजेपी को वोट कर रहे हैं। ये सब लोग इकट्ठे जितने भी लोग खड़े हुए हैं सभी ही ये मीटिंग इसीलिए हुई है कि बीजेपी को सपोर्ट करना है कि यहाँ का ये जो कैंडिडेट है झाड़ू का, ये क्रिमिनल है।
यानी विपक्ष जो आरोप लगाता है आम आदमी पार्टी पर कि गुंडागर्दी की पार्टी है, क्या वो सही साबित होते हुए नजर आ रहा है?
सही साबित है मैडम, ये देखिए ना आप वीडियो देखिए आप।
मेरा नाम मैडम नरेंद्र चौधरी है।
क्या कहेंगे?
एमसीडी चुनाव?
मैं ये कहना चाहता हूँ, जो Kejriwal ये कहता था कि जिस बंदे पे क्रिमिनल होगा उसको कभी टिकट नहीं दिया जाएगा, आज ये क्रिमिनल जो लोग हैं उनके लिए टिकट बांटे जा रहे हैं। जो लोग औरत बहन बेटियों को नहीं देखते, जिनके सामने पैंट निकाल देते हैं, जो लोग रेप के, इसका फादर रेप के केस में बंद हुआ है, और बेटा जो है, बेटा लोगों के जो टायर पंचर करता है, जो पड़ोस में गाड़ी खड़ी रहती है, जिनकी मेरे पास रिकॉर्डिंग है, बेटा टायर पंचर करता है। क्या ऐसे लोग राजनीति के लायक हैं? क्या ऐसे लोग समाज की सेवा कर सकते हैं? ये लोग भ्रष्ट हैं और ये लोग, ये लोगों की बिल्डिंग तोड़वाता है। इसका फादर कुलदीप चौधरी लोगों की बिल्डिंग तोड़वाता है, झूठी कंप्लेंट करता है, लोगों के प्लाट छीनता है और क्षेत्र में लोग इससे त्रस्त हैं। ये, ये पार्टी कभी किसी का भला नहीं कर सकती। इस पार्टी ने सिर्फ झूठ बोला है, झूठ का पुलंदा बोला है। ये हमारे मंदिरों में नहीं घुस सकते। आज इन्होंने हालात ये कर दिया है कि देश, पूरी दिल्ली को, पूरी दिल्ली को ख़राब करके रख दिया है। हमारे यहाँ किसी तरह से इसको कोई समर्थन नहीं है। हमारा पूरा क्षेत्र मोदी जी के साथ है और मोदी जी के साथ ही रहेगा। ऐसे भ्रष्ट करप्ट नेता हमें नहीं चाहिए, क्योंकि ये लोग जो आज, जो आज इनके पास पावर नहीं है, उसके बाद ये लोगों को जीने नहीं देते, लोगों के ऊपर मुकदमे लगवाते हैं, क्राइम करते हैं, उसके बाद Kejriwal इनको वोट दे रहा है। तो ये जो है ये गलत है और हम इसे नकारते हैं। हमारा पूरा क्षेत्र इसके खिलाफ है और आपसे भी गुजारिश करेंगे कि इसे दिखाएं कि इसकी क्या छवि है इस नेता की।
बिल्कुल, छवि तो Kejriwal की बिल्कुल एक्सपोज हो चुके हैं। Kejriwal, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि जो ईमानदारी का चोला Kejriwal ओढ़े रहते हैं, क्या
जो अपने, जो देखो इस देश में सबको ही अपने बेटा, बेटा के लिए जीता है। जब वो बेटा की ख-, कसम झूठी खा सकता है तो औरों का क्या होगा।
क्या कसम झूठी गाई
वो बेटा की कसम खाया था 2013 में जब वो आया था, हम सबने वोट दिया था तो कह रहा था मैं कांग्रेस के साथ कभी सत्ता में नहीं बनाऊंगा, नहीं बनाऊंगा। लेकिन वो सिर्फ 10 दिन बाद बेटा 10 दिन पहले कसम खाते और ग्यारहवां दिन कांग्रेस के साथ सर, सत्ता बना लेते हैं। हाँ, इससे झूठा निकम्मा कोई नहीं है।
Kejriwal को लेकर जो लोगों का कहना है कि वो अपने बेटे के सगे नहीं हैं, तो इनके क्या सगे होंगे, क्या कहेंगे सर आप?
मैडम ये देखना है, जो Kejriwal ने टिकट दिया है, संजीव झा ने टिकट दिया है, ये क-, ये कैंडिडेट है ये गगन चौधरी।
जी, मैं चाहूँगी कि कैमरे पर ज़रा फोकस किया जाए।
ये पड़ोसी की गाड़ी के टायर फाड़ रहा है, ये देखना अभी टायर फाड़ेगा। इनके प्लॉट के सामने कोई गाड़ी खड़ी आती है उनके टायर फाड़ते हैं। प्लॉट के सामने कोई रिक्शा रेडी वाला होता है उसे उगाही करते हैं, पर डे की उगाही करते हैं रिक्शा रेडी ख-, लगाने की। ये देखो टायर फाड़ रहा है ये, ये गगन चौधरी है, कुलदीप चौधरी लड़का, लड़का ही क्रिमिनल है, बे-, बाप पिताजी इसका और ज़्यादा क्रिमिनल है। और ऐसे लोगों को टिकट दिया है संजीव झा ने 2.5 करोड़ रुपए में, और उसके बाद ये अभी इतना चुनाव में पैसे लगा रहा है, झंडे उतार रहा है बीजेपी की और लोगों के झंडे उतार रहा है, बदमाशी दिखा रहा है खुलेआम।
और प्रशासन भी सब चुप बैठा हुआ है।
अच्छा, उस पर आपके क्या विचार हैं जो सत्येंद्र जैन का जेल से मसाज का वीडियो सामने आया है?
मैडम, जैसे सत्येंद्र जैन इनके मंत्री हैं, ऐसा ही ये कुलदीप चौधरी भी उसी टाइप का है। ये भी जेल में जाएगा, इसकी भी इसी तरीके के मसाज के वीडियो आएंगे।
तो कहाँ कमी रह गई है, क्या लगता है?
मैडम, ऐसे लोगों के टिकट दे रहे हैं, जैसी पार्टी के लोग हैं, जैसे खुद Kejriwal हैं, इनके विधायक हैं, इनके मंत्री हैं, ऐसे लोगों को आगे टिकट दे रहे हैं। क्यों क्रिमिनल आदमी पैसा दे सकता है टिकट के लिए, शरीफ आदमी तो पैसा नहीं देगा। ढाई तीन करोड़ रुपए कौन देगा?
क्या लगता है ऐसा व्यवहार होना चाहिए कैदी के साथ जैसा सत्येंद्र जैन लुत्फ उठा रहे हैं मसाज का?
बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए, कैदी तो कैदी है, चाहे वो राजा हो या रंक हो, सबके लिए बराबर है। लेकिन ये Kejriwal अपना विशेषाधिकार करके सत्येंद्र जैन को फाइव स्टार होटल का खाना पहुंचवा रहे, फ्रूट पहुंचवा रहे, क्या क्या सुविधा दिला रहे हैं। और सुकेश रंजन वाला भी आपने देखा होगा। तो ये पैसे के लिए Kejriwal कुछ भी कर सकता है।
मुफ्त बिजली मुफ्त पानी अगर मैं कहूँ,
पानी आता ही नहीं। आप पूरे दिल्ली में, पूरे Burari में जाइए, इससे अच्छा तो शीला दीक्षित की सरकार थी, कम से कम हम पानी तो बढ़िया पीते थे। ये Kejriwal आज गरीब आदमी जो मुफ्त की बात कर रहा मैं कह रहा हूँ, वो पानी खरीदते पच्चीस रुपये का बोतल, गर्मी में दो बोतल खत्म हो जाते और ठंडी में एक से डेढ़ बोतल। आज हर गरीब रिक्शा वाला हो या कोई मजदूर हो, सबको आठ सौ से नौ सौ रुपये पर महीना पानी खरीद के पीना पड़ता है।
मैडम, ये जगतपुर गांव है, इसमें तो पानी हमने कभी देखा ही नहीं है। ये तो शुक्र समझो यहाँ पे जमुना नज़दीक है, थोड़ा बहुत मीठा पानी पी लेते हैं।
यमुना की स्थिति भी काफी खराब है सुनने में आया।
यमुना की स्थिति तो मैडम पूछो ही मत, नहा ही नहीं सकते, इतना कचरा, ये पूरा नाला सब उसी में डला हुआ है। इतना क्या बताएं आपको, जैसे जहर की तरह पानी हो रहा है ना, इस तरीके का पानी।
अच्छा, मोहल्ला क्लिनिक की अगर बात करें, क्या स्थिति है आपके एरिया में मोहल्ला क्लिनिक?
वहाँ पे कुत्ता, भैंस, बैली वो सब रहता है, इंसान और डॉक्टर तो रहता नहीं है। आप खुद ही
कभी Kejriwal या उनका कोई नेता आया है जमीनी स्तर पर? ये देख
कभी नहीं आता। ये कागजों पे इनके विधायक डॉक्टर का वो भरते हैं, अटेंडेंस भरते हैं और सारे ये डॉक्टर और ये सब मिलके पैसा ऊपर से ऊपर गबन कर जाते हैं।
मैडम, ये कुछ नहीं करते। मोहल्ला क्लिनिक के नाम पे इन्होंने लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। ये जो सारे उल्टे सीधे काम हैं वो Kejriwal के लोग कर रहे हैं। ये भूमाफिया हैं, भूमाफियाओं को टिकट दिया जा रहा है। मेरे बाजू में पीडब्ल्यूडी की तीन बीघा ज़मीन है जिस पे ये कुलदीप चौधरी सीधा सीधा कब्जा कर रहा है। और जो इनके विधायक हैं संजीव झा, संजीव झा उस पर सिफारिश करते हैं कि भाई इस ज़मीन को ये कुलदीप को या तो कब्जा करने दो, और अगर कुलदीप को कब्जा करने नहीं दोगे तो तुम्हारे परिणाम ठीक नहीं होंगे, तुम्हें खतरा है लोगों से। तो ये जो लोग हैं ये कब्जा करा रहे हैं, अवैध वसूली कर रहे हैं, और ये सारे जो काम नहीं है ना, जो इलीगल काम है सारे वो ये कर रहे हैं। ये आपको प्रत्याशी दिखाई दिया भाई ने कि प्रत्याशी टायर फोड़ रहा है, इसने हमारी औरतों के सामने पैंट उतारी, इसके बाप ने अश्लील हरकतें की, जिसमें हमने गगन चौधरी के खिलाफ 506, 509 की धाराओं में मुकदमा दर्ज करा रखा है। कुलदीप चौधरी उस पर गगन चौधरी जो है, गगन चौधरी पे हमारी औरतों की तरफ जो उन्होंने पैंट उतारी, तलवारें निकाल के ले
तो Kejriwal की ओर से कोई सफाई आई इस पर?
Kejriwal कोई सफाई नहीं देता। Kejriwal तो खुद भ्रष्ट है, Kejriwal मसाज करा रहा सत्येंद्र जैन की अंदर बैठ के। पहले ये कहता था कि अगर कोई भी आदमी किसी पे कोई आरोप सिद्ध होता है मेरे मंत्री पे तो वो इस्तीफा देगा। आज उसी के वो मंत्री, जो मंत्री अरेस्ट हैं, जो मंत्री जेल के अंदर हैं, आज वो मंत्री उन्हें वीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहा है जेल के अंदर। ये Kejriwal की गवर्नमेंट है, ये आप भी देख रहे हैं, सब देख रहे हैं। एक रेपिस्ट जो है वो मसाज कर रहा है, सत्येंद्र जैन की एक रेपिस्ट मसाज कर रहा है। तो ये जो है ना, ये लोग ये दिल्ली के लिए मेरे ख्याल में तो कलंक है और इन्हें हम सिरे से ही नकारते हैं। और हमारे झड़ौदा वार्ड में, हमारे जगतपुर गांव में इन लोगों के लिए वोट।
चलिए, तो यहाँ के लोगों की खासी नाराजगी देखने को मिल रही है Kejriwal को लेकर। मैं आपको बता दूं कि इनका कहना है कि Kejriwal की ओर से पैसा दो टिकट लो की राजनीति की जा रही है। Kejriwal उन लोगों से भी पैसा लेते हैं जो खुद आरोपी हैं, खुद भ्रष्ट है। तो कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं Kanchi Bansal, Capital TV.